नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं जन्नित आवाज और मैं हूर आशित कुरोनकाल में लोग किस तरह बरबाद होए ये हम सब ने देखा तीन साल हो गए लेकिन आज भी लोगों की जिन्दगी पटे पर नहीं लोटी है आदमी बड़ा हो या छोटा हो बरबाद सभी होए हैं सब अपने अपने तरीके से उन्होंने कैसे अपने आपको मैनेज कर आए ये सब अपनी जिन्दगी में जानते हैं काम धंडे लोगों के चौपट हो गए कार खाने से लेके फैक्टरियां तक बंद हो गई हैं लोगों की जिन्दगी करजे में आ गई हैं छोटे इस तर के लोग हैं वो कैसे उन्होंने अपनी जिन्दगी गुजारी हैं लोगों से करज मांग मांग कर अपने घर चलाए हैं इलाज में कमी, सुरिधाओं में कमी, ऑक्सिजन में कमी, ना जाने इसकी वज़ा से कितनी जाने चली गई, वहीं दूसरी ओर, लोगों को जो बिमार थे, उन्हें किस हालत में लेके गए, कोई अपनी सड़कों पे ऐसी पैदल ले जा रहा है, कोई रिक्षे में ले जा रहा ह है, तो वहीं हमने कैसे देखा कि, तो वहीं हमने बखू भी देखा कि किस तरह से लाजों को गंगा में बहाया जा रहा है, क्या आप जितनी भी यह जाने गई, उनको गिन पाएंगे, आप सही आकड़े पे पहुँच पाएंगे, अब इस मामले में, WHO ने एक दावा पेस कि है, जिसमें कहा गया है कि भारत में, कोरोना काल में 47 लाग से जादा जाने गई है, अब ये खबर, ये दावा या ये आंकड़ा, भारत सरकार को हजब नहीं हो रहा, आगर क्यों हजब नहीं हो रहा, मैं आपको बता दू, इसमें एक खबर आई है, कोरोना की वज़ा से मौ जादा का है, ऐसे में भारत सरकार जो है, वो बॉक ला गई है, आके डवलो एचो ने ये क्या कह दिया है, डवलो एचो की रिपोर्ट पर आपत्ती दर्ज करा दी है, उसका ग्रोध हो रहा है, बात बिलकुल ये गलत पता ही जा रही है, अब सरकार से सवाल बनता है कि अग पता चल सके कि आपके आकड़े सही है और डवलो एचो के आकड़े गलत है, या फिर जो डवलो एचो जिस दावे से कह रहा है, उसके सबूत मानिए, उसके आकड़ों पर नजर डालिए कि आखिर वो क्या क्या रहा है, क्या भारत सरकार उनका आकड़ा देगी, जिनकी जान या ऐसी गंगा में बहादी गई बहुत सारे मामले जाब आप क्या सोचते हैं सरकार ने इस बात पर भी जोड़ आए कि डवलो एचो द्वारा जो आफले जारी किये गए हैं वो सिर्फ सत्रा राज्य को लेकर हैं केंडर के मुताबिक वो कौन से राज्य हैं केंडर ये सवाल भी कर रहा है और डवलो एचो ये कह भी रहा है कि वो केवल सत्रा राज्य हैं अगर पूरे भारत के आंकड़े दिखा दिये जाएं तो मामला 47 लाग से और उपर चला जाएगा जिसमें सरकार की किरकरी और बढ़ जाएगी आगे सुनिए डवलो एचो द्वारा लंबे समय तक वो इसपस्ट नहीं किया गया था अब ये भी नहीं पता कि ये कब क्या आंकड़े के गई थे इसके लावा सरकार ने इस बात पर भी आपत्ति दर्ज करवाई है कि डवलो एचो ने मैथमेटिकल मॉडल का इस्तमाल करते हुए ये आंकड़े चुटाई है जबकि भारत द्वारा हाली में विश्विसनियां CSR रिपोर्ट जारी की गई है डवलो एचो की रिपोर्ट के अगर बात करें तो उसमें जो बताया गया है दो सालों में डेड़ करोड लोगों की कोरोना या फिर समय पर इलाज ना मिलने से जान गई है आप देख रहे हैं कि आंकड़ा कितना बड़ा है डेड़ करोड लोग जिसमें भारत के अंकड़ी के अकर बात करें तो वो 47 लाग से जादा है जिसमें कोरोना काल में जान गई है और इलाज ना मिलने के कारण जान गई है डवलो एचो ऐसा नाम है कि वो पूरे देश भर पूरी दुनिया भर की रिकोर्ट वो उजागर करता है वर्ड हेल्थ और नाइजेशन जिसे कहते हैं और उस तमाम दावे पेश करता है लेकिन अगर आप उसकी बात को डिनाई करते हैं तो आपके पास क्या सबूत है कि आपकी आपकी आपके आखड़े को सही माना जाए आप आखड़े कि कितने लोगों की जान गई है कितनी धांदली हुई है कोरोना काल में हमने कितनी धांदली देखी आप सब ने देखा तमाम मीडिया चैनलों ने दिखाए कि किस तरह से इस्पतालों में बाडी और्गेंस बेचे गई किस तरह से लोगों की मजबूरी का फायदा उठाया गया और सीजन अपन पता था कि इतनी बड़ी महमारी हमारे देश में कदम रखने वाली है तो उसके लिए आपने तयारीया पहले सी क्या क्योई थी आपको ये भी आख्रे रखने चाहिए कि जब पूरी दुनिया में क्ारोना महमारी फैल रही थी उसक्त आप अपने ट्रंप का प्रोग्राम च चाहिए और उसके बाद आंगले निकलने चाहिए कि कितने लोगों की जान गई उसके बाद आपको कहना चाहिए कि डवलू है जो उसने दावा किया है वो गलत है और आपका दावा से ही है एसे तमाम बाते हैं ऐसे और मामले हैं अगर आप देखेंगे आप जानेंगे आपको पता चलेगा लेकिन हमारे देश के मीडिया जो हिंदो मुसलिम में आपको जाते हुए रखती है मंदिर मस्जित में आपको लोगों को उभरे नहीं देती वो चाहती है कि ये कुछ कौमे ह जो आपस में एसी में लड़ते रहें और अपने हक की बात ना करें देश के विकास की बात ना करें देश के असल मुद्दों की बात ना करें सरकार की किर्किरी तो बिल्कुल भी ना करें ये कुछ ऐसे फैक्ट है जो आप लोगों को जरूर जाने चाहिए बैराल आप दावे के आगे और क्या कहती है तो सभूत पेश करती है कुछ आंक्डें निकालती या फिर डबलों एचोन चर शोントि Çो दावा क्या है उसे हवा में ही गलत साबित करती है देखने वाली बात होगी तब तक के लिए नमस्कार और वने रहे हमारे साथ और देहते रहे हैं